सीता कुंड के जैसा पाथवे बना है और पाथवे के पश्चिम साइड में जो आ, क्या बोलते हैं कि बाउंड्री किया गया, बाउंड्री वॉल किया गया है, उस पर मिथिला पेंटिंग किया जा रहा है। इसी नदी के सबसे उत्तरी छोर पे रबर डैम बनाया गया था और रबर डैम को इसीलिए बनाया गया था जो पितृपक्ष मेला लगने वाला है वो बहुत ही भव्य होने वाला है, बहुत ही आकर्षक होने वाला है। और गया प्रशासन और ख़ास करके जो गया के डीएम हैं त्यागराम राजन, वो एक के एक क्या बोलते हैं कि चीज़ों पे नज़र गड़ाए हुए हैं। वो इस योजना की कुल लागत राशि पच्चीस पॉइंट पचासी करोड़ रुपया है। घुंघरी टाड़ बाईपास ब्रिज से मुक्ति धाम तक इस पहुँच पथ की कुल लंबाई 550 मीटर है। और वो जो नमस्कार, प्रणाम, मैं अमित चौरसिया और आप देख रहे हैं Nalanda Dastak. हमारी मौजूदगी है ज्ञान व मोक्ष की भूमि गया जी में। और आपको ज्ञात हो कि इसी माह के सत्रह तारीख से यहाँ पे पितृपक्ष का मेला लगने वाला है और पितृपक्ष का जो मेला लगने वाला है और उसको लेकर के जो यहाँ पे तैयारियाँ हैं वो युद्ध स्तर से चल रहा है। अभी हमारी मौजूदगी है गया मानपुर बाईपास, उधर दिखाइएगा सत्यम, वो जो आपको पुल दिख रहा है वो गया मानपुर बाईपास का पुल है। और ये जो नदी आपको दिख रही है ये फल्गु नदी है और इसी नदी के सबसे उत्तरी छोर पे रबर डैम बनाया गया था। और रबर डैम को इसीलिए बनाया गया था ताकि फल्गु नदी में बारहों माह पानी संग्रहित हो, ताकि लोग जो पिंडदान करने के लिए आए तो उनको पानी का किल्लत का सामना ना करना पड़े। और अभी जो हमारी एग्जैक्ट मौजूदगी है वो सीता कुंड के जस्ट पश्चिम साइड में है और पश्चिम साइड में भी सेम टू सेम सीता कुंड के जैसा पाथवे बना है। और पाथवे के पश्चिम साइड में जो क्या बोलते हैं कि बाउंड्री किया गया, बाउंड्री वॉल किया गया है, उस पर मिथिला पेंटिंग किया जा रहा है। और ये मिथिला पेंटिंग उस तरफ भी किया गया था, सीता कुंड के तरफ भी, और उस तरफ जो दर्शाया गया था, जो मतलब कि चित्रण किया गया था, उसमें दिखाया गया था कि कैसे पूरा रामायण को मतलब कि वीडियो के फॉर्मेट में आप लोग देखेंगे, लेकिन उस तरफ जो सीता कुंड है उस तरफ आपको जो पूरा रामायण को बताया गया है चित्रण के तरह मतलब कि जरिए, यहाँ पे पेंटिंग के जरिए बताया गया था उस तरफ। और इस तरफ जब पेंटिंग हो रही है तो इस तरफ का जो पेंटिंग है वो कैसे हो रहा है, नहीं हो रहा है, यहाँ पे जो पेंट करने वाले बहुत सारे लोग हैं वो अभी खाना खाने के लिए गए हैं। कुछ ही दिन पहले सात तारीख को यहाँ पे माननीय मुख्यमंत्री आए थे, बिहार के मुख्यमंत्री हैं, और उन्होंने इसका उद्घाटन भी किया था। और उधर जो आपको दिख रहा है दृश्य, ये सब जो काम है वो युद्ध स्तर से चल रहा है और बहुत कम समय बच गया है पितृपक्ष का मेला लगने में। और जो समय है वो धीरे धीरे नज़दीक आ रहा है। इधर बहुत सारे जो लेबर हैं, जो वर्कर्स हैं, वो काम भी कर रहे हैं और काम करना इनकी क्या बोलते हैं कि ड्यूटी है। और उधर देखिए यहाँ पे छोटा सा एक डैम बना है ताकि फल्गु नदी का जो पानी है वो इस तरफ क्या बोलते हैं कि शहर की ओर ना आ जाए। और यहाँ पे शिलापट लगा हुआ है, इसमें क्या क्या लिखा हुआ है ये हम आपको दिखाते हैं।
यहाँ पे लिखा हुआ बिहार सरकार जल संसाधन विभाग के द्वारा इस पे पूरा मतलब कि पूरे फल्गु नदी पे काम चल रहा है। और श्री नीतीश कुमार के कर कमलों द्वारा विष्णुपद मंदिर गया तक वैकल्पिक पहुंच पथ तथा एकीकृत जल निकास कार्य का लोकार्पण और आ, क्या बोलते हैं कि समारोह हुआ था सात तारीख को, और सात तारीख को इसका उद्घाटन हुआ था। और ये जो मतलब कि पाथवे जिसकी बात मैं कर रहा था उसी का उद्घाटन हुआ। और एक छोटा सा यहाँ पे जल निकास के लिए यहाँ पे डैम बनाया जा रहा है और वो उसका भी जो काम है वो अंतिम चरण में है, मतलब कि ये भी बहुत जल्द बन करके तैयार हो जाएगा। इस योजना की कुल लागत राशि पच्चीस पॉइंट पचासी करोड़ रुपया है। घुंघरी टाड़ बाईपास ब्रिज से मुक्ति धाम तक इस पहुंच पथ की कुल लंबाई 550 मीटर है और वो जो 550 मीटर लंबाई है और 12 मीटर चौड़ाई है और 550 मीटर जो लंबाई एरिया है उसी एरिया पे मिथिला पेंटिंग किया जा रहा है। पिछले साल भी मिथिला पेंटिंग किया गया था, हम आपको पहले ही बताया कि सीता कुंड के तरफ, और सीता कुंड के तरफ की जो मतलब की तस्वीर है वो पिछले साल हम अपने चैनल के माध्यम से दिखाए थे। और इस वर्ष जो पितृपक्ष मेला लगने वाला है वो बहुत ही भव्य होने वाला है, बहुत ही आकर्षक होने वाला है। और गया प्रशासन और ख़ास करके जो गया के डीएम हैं त्यागराज राजन, वो एक के एक क्या बोलते हैं कि चीज़ों पे नज़र गड़ाए हुए हैं। और वो देख रहे हैं कि कोई भी यहाँ पे पितृपक्ष करने वाले आए, पिंडदान करने वाले हैं, तो उनको किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम ना हो, उनको किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो। बहुत सारे उस, उस दिन गणमान्य लोग आए थे और इसके उद्घाटन में, इसके लोकार्पण में, अब ये लोकार्पण हो गया और जो शेष काम है वो भी युद्ध स्तर पे चल रहा है। बाकी आप लोग भी पिंडदान करना चाहते हैं पितृपक्ष मेला में आकर के, तो गया प्रशासन आपका स्वागत करती है, बिहार सरकार आपका स्वागत करती है। गया में आइए और पितृ आ, क्या बोलते हैं कि पितरों के मोक्ष के लिए पिंडदान कीजिए। बाकी पिंडदान के लिए और गया प्रशासन और बिहार सरकार के लिए क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हमेशा ही देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से आपको रूबरू करवाते रहते हैं और आगे भी करवाते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Nalanda Dastak.